फैक्ट नंबर वन, नेपच्यून को लगभग एक सौ पैंसठ वर्ष लगते हैं सूर्य की परिक्रमा करने में। फैक्ट नंबर टू, जितनी ऊर्जा पूरी पृथ्वी के लोगों द्वारा एक वर्ष में उपयोग की जाती है, उतनी ऊर्जा सूर्य से हर घंटे पृथ्वी पर आती है। फैक्ट नंबर थ्री, पृथ्वी तक चाँद का प्रकाश आने में लगभग 1.3 सेकंड का समय लगता है। फैक्ट नंबर फोर, आप अंतरिक्ष में सिटी नहीं बजा सकते हैं। फैक्ट नंबर फाइव, क्या आप जानते हैं कि आधे चंद्रमा की तुलना में पूरा चंद्रमा नौ गुना ज़्यादा चमकदार दिखाई देता है? फैक्ट नंबर सिक्स, चंद्रमा के मुकाबले हमारी पृथ्वी का वज़न इक्यासी गुण ज़्यादा है। फैक्ट नंबर सेवन, मंगल ग्रह पर स्थित ओलिम्पस मॉन्स हमारे सौरमंडल का सबसे बद्धा पर्वत है। फैक्ट नंबर एट, अगर कोई भी तारा ब्लैक होल के पास से भी गुजरता है तो वह टूटकर बिखर जाता है। फैक्ट नंबर नाइन, अमेरिका ने उन्नीस में अंतरिक्ष में एक हाइड्रोजन बम फेंका था जो कि सौ गुना ज़्यादा शक्तिशाली था हिरोशिमा में फेंके गए बम की तुलना में। फैक्ट नंबर इलेवन, शुक्र एक ऐसा ग्रह है जिस पर दूसरे ग्रहों की तुलना में अधिक ज्वालामुखी है। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, मंगल ग्रह एक ऐसा ग्रह है जिस पर सूर्यास्त नीला दिखाई देता है। फैक्ट नंबर थर्टीन, अरुण ग्रह के वायुमंडल में मेथेन गैस पाई जाती है जो कि उसकी नीली चमक का कारण भी है। फैक्ट नंबर फोर्टीन, रोमन देवता के नाम पर प्लूटो का नाम रखा गया है। फैक्ट नंबर फिफ्टीन, स्पेस स्टेशन को हमारी धरती का एक चक्कर पूरा करने में नब्बे मिनट का समय लगता है।
चाँद की सतह का सबसे बड़े गड्ढे का व्यास 2500 किलोमीटर है तथा 8 किलोमीटर गहरा है। चाँद पर उल्का पिंडों के गिरने की वजह से गड्ढों का निर्माण हुआ है। पृथ्वी पर भी रोज़ाना हज़ारों लाखों उल्का पिंड गिरते रहते हैं, परंतु पृथ्वी पर वायुमंडल की मौजूदगी के कारण सामान्य तौर पर कोई हानि नहीं होती है।
नीले अंतरिक्ष के काले होलों को गैलेक्सी कहा जाता है।
हमारे ब्रह्मांड की उम्र तेरह दशमलव सात अरब साल है, जो बिग बैंग से लेकर अब तक का समय है। कहा जाता है कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति एक ऊर्जा से भरे बिंदु में से हुई थी। इस ब्रह्मांड की उत्पत्ति वाली थियरी को बिग बैंग से जाना जाता है, जिसकी दो वैज्ञानिकों ने गलती खोज की थी। हमारी गैलेक्सी का नाम मिल्की वे है, जिसे हम मंदाकिनी के नाम से भी जानते हैं। यह शब्द संस्कृत भाषा से है। गैलेक्सी को हिंदी भाषा में आकाशगंगा कहते हैं। डॉट हमारी गैलेक्सी की पड़ोसी गैलेक्सी का नाम एंड्रोमेडा गैलेक्सी है, जो हमारी गैलेक्सी से लगभग दोगुनी बड़ी है। यह बहुत ही रहस्यमयी गैलेक्सी है। डॉट अगर आप एक मिनट में 100 तारे गिन सकेंगे तो आप 2000 साल में एक पूरी आकाशगंगा गिन देंगे। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक आकाशगंगा कितनी बड़ी होगी। डॉट आर एक सौ छत्तीस एक नाम का तारा ब्रह्मांड का सबसे चमकदार और विशाल तारा है, जो सूरज की तुलना में आठ दशमलव सात मिलियन गुना ज्यादा चमकदार है। द लार्ज मैगेलनिक क्लाउड नाम की गैलेक्सी ब्रह्मांड की सबसे ज्यादा चमकदार गैलेक्सी है। डॉट हमारे सूर्य के बाद सबसे नजदीकी तारा प्रोक्सिमा सेंचुरी है। डॉट अब तक का खोजा गया ब्रह्मांड का सबसे बड़ा तारा।
U dot V dot Scuti है, जो हमारे सूर्य से 1700 गुना बड़ा है। ब्रह्मांड अभी भी लगातार फैल रहा है, वो भी पहले के मुकाबले कई ज्यादा तेजी से, मतलब कि हमारा ब्रह्मांड अब रुकने वाला नहीं है।
जैसे हमारी पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है, उसी तरह हमारा सूर्य भी सौर मंडल के सारे ग्रहों को लेकर हमारी आकाश गंगा का चक्कर लगा रहा है। सूर्य को आकाश गंगा का एक चक्र लगाने में बाईस व बस पांच करोड़ साल जितना समय लगता है। अभी आकाश गंगा के जिस स्थान पर हमारा सूर्य है,
चांद की सतह का सबसे बड़े गड्ढे का व्यास 2500 किलोमीटर है तथा 8 किलोमीटर गहरा है। चांद पर उल्का पिंडों के गिरने की वजह से गड्ढों का निर्माण हुआ है। पृथ्वी पर भी रोजाना हजारों लाखों उल्का पिंड गिरते रहते हैं, परंतु पृथ्वी पर वायुमंडल की मौजूदगी के कारण सामान्य तौर पर कोई हानि नहीं होती है। इंसान के शरीर में चार तरह का ब्लड होता है, ए, बी, ए बी और ओ, जबकि बिल्लियों में ब्लड ग्यारह तरह का होता है। कुत्तों में तेरह और गायों में लगभग 800 तरह का रक्त पाया जाता है।
सहारा दुनिया का सबसे बड़ा उप उष्णकटिबंधीय गैर ध्रुवीय रेगिस्तान है जो लगभग 3.5 मिलियन वर्ग मील है।
पर्थ ऑस्ट्रेलिया का एक ऐसा शहर है जहां सबसे तेज हवा चलती है।
फैल्कन नाम की एक पक्षी है जो कि 320 किलोमीटर प्रति घंटे के स्पीड से उड़ती है।
वैज्ञानिकों ने एक ब्लैक होल में अनोखी खूबी को खोजा है। यह ब्लैक होल पृथ्वी से पच्चीस हजार प्रकाश वर्ष से ज्यादा दूर है और आकार में हमारे सूर्य से 40 लाख गुना ज्यादा बड़ा है। इस ब्लैक के बारे में जानकारी में पाया गया है कि यह हर 76 मिनट में घड़ी की सुइयों की तरह स्पंदन करता है। इस ब्लैक होल का नाम है सैगिटेरियस ए। वैज्ञानिकों का कहना है कि ब्लैक होल की गामा किरण में उतार चढ़ाव हो रहा है। अनुमान है कि ब्लैक होल चारों ओर ऐसा कुछ कक्षीय गति है जिसकी वजह से यह स्पंदन हो रहा है। फिलहाल ब्लैक होल से किसी रेडिएशन का पता नहीं चला है। जो छायाएं इसके आसपास दिख रही हैं वह इतनी गहरी काली हैं कि टेलीस्कोप से दिखाई ही नहीं देती। खगोलविदों ने ब्लैक होल के एरिया में एक पैटर्न का भी पता लगाया है, हालांकि इसके बारे में उन्हें ज्यादा जानकारी नहीं है। वैज्ञानिकों का कहना है कि यह ब्लैक होल हर छत्तीस टू मिनट में गामा रेडिएशन की एक किरण छोड़ता है। वैज्ञानिकों ने इस ब्रह्मांड में प्रकाश की सबसे ऊर्जावान तरंग दैर्ध्य सीमा करार दिया गया था। ब्लैक होल ऐसी पहेली हैं जिनके बारे में सब कुछ जानने के लिए वैज्ञानिक वर्षों से जुटे हुए हैं।
ब्लैक होल को आसान शब्दों में समझना हो तो यह हमारे ब्रह्मांड में ऐसी जगहें हैं जहां फिजिक्स का कोई नियम काम नहीं करता। वहां सिर्फ गुरुत्वाकर्षण है और घना अंधेरा। ब्लैक होल्स का गुरुत्वाकर्षण इतना पावरफुल होता है कि उसके असर से रोशनी भी नहीं बचती। जो भी चीज ब्लैक होल के अंदर जाती है वह बाहर नहीं आ सकती। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि आप हमारी और भी रोमांचक यात्राओं में शामिल हो सकें।
पेंगुइन एक ऐसा पक्षी है जो समुंदर का खारा पानी पी सकता है, क्योंकि उनकी सुपरऑर्बिटल ग्रंथि उनके रक्त से बिनजरूरी नमक अलग कर लेती है।